देखिए सब्सक्राइब का लाल बटन यहाँ पे है और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। Bajaj finance limited, आज जिस स्टॉक जिस कंपनी के बारे में बात करेंगे तो बेसिक चीज़ पहले जानेंगे कि कंपनी करती क्या है, उसके क्यू फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं। Bajaj finance, Bajaj loan आप सुने होंगे, आपने हो सकता है कुछ सब्सक्राइबर्स ले भी रखे हो, हमारे व्यूवर्स ले भी रखा हो loan, क्योंकि रिटेल loan प्रोवाइड करती है। Personal loans, business loan, home loan, balance transfer, loan for doctors, loan for engineers, loan for chartered accountants, gold loan, loan against property यानी मॉर्गेज loan, और home loan, insta credit, loan against shares, इस ये सारे इनके प्रोडक्ट्स हैं। तो इनकी जो कमाई होती है बेसिकली loan देते हैं और जो इंटरेस्ट इनकी अर्निंग होती है उससे इनकी कमाई होती है। अब आप समझ गए होंगे। चलिए आज आ, क्या भाव पे ट्रेड कर रहा है, तीन हज़ार दो सौ पचासी रुपये पे और एक सौ पचहत्तर रुपये की अपसाइड पे, यानी कि 5.47% की अपसाइड है मई 17 2019 को बारह बज के अड़तालीस मिनट पे पीएससी पे <clears throat> sorry. और जो साल का लो था अठारह सौ बहत्तर रुपये और हाई इसने आज ही बनाया है बत्तीस सौ अट्ठानवे रुपये, यहाँ हाई गया था। और इसके जो नतीजे बड़े शानदार आए हैं। आप अगर पाँच सालों का यहाँ पे चार्ट देखेंगे मनी कंट्रोल की साइट पे तो किस प्रकार से ग्रोथ किया है इसने, समझिए कि 2014 को 230 रुपये का था और आज आपको पता है कि 3200 के आसपास ट्रेड कर रहा है। <clears throat> Very sorry. और हर साल डिविडेंड देता गया है। देखिए शानदार डिविडेंड, यहाँ पे इसने स्प्लिट भी हुआ था, यानी दस की फेस वैल्यू से दो की फेस वैल्यू पे हो गया था 2016 में, और इसने बोनस भी दिया था वन इस टू वन का, मतलब जिसके पास एक शेयर थे दो हो गए, सौ शेयर थे दो सौ हो गए, मतलब डबल हो गए। और फेस वैल्यू से भी जो इनको करीब जिसके पास एक शेयर थे उसके स्प्लिट हो गए, पांच टुकड़ों में बट गए थे, दो की फेस वैल्यू पे आ गए थे। तो इस तरीके से शेयर्स के टुकड़े हो जाने के बाद भी ये प्राइस जो है करेक्ट होके ही चार्ट पे दिखा रहा है, ऐसा आप गलत ना समझें। अदरवाइज़ इसकी भाव होता दस पंद्रह हज़ार से ऊपर जो स्टॉक प्राइस है। और यहाँ देखिए मार्केट कैप एक लार्ज कैप कंपनी एक लाख नब्बे हज़ार चार सौ चौदह करोड़ की, और ईपीएस है इसका sixty one point seven one, P है इसके फिफ्टी थ्री पॉइंट थ्री nine की, बुक वैल्यू है दो सौ छियासी रुपये और प्राइस टू बुक है इलेवन पॉइंट फाइव वन की, फेस वैल्यू दो की रह गई है, स्प्लिट हुआ था जैसे मैंने ऊपर बताया। डिलीवरेबल है thirteen point five five percent की और इंडस्ट्री पी है थर्टी टू की।
नतीजे देख लेते हैं, फिर इसके बारे में आपको मैं रिटर्न्स दिखाऊंगा तो आपकी आंखें फट जाएंगी। एनीवेज, ये हम देख रहे हैं कंसोलिडेटेड नेट मार्च 18 से मार्च, मार्च 19 के जो एनुअल हैं, पहले हम ईयर ऑन ईयर देख रहे हैं। तो जो नेट इनके नेट सेल्स थी यहाँ पे तीन हज़ार चार सौ सत्तासी, यहाँ पे हो गए मार्च 19 में बढ़ के 5307 के, यानी कि 52.18% की अपसाइड ज़बरदस्त ग्रोथ है। और सीधे अगर हम नेट प्रॉफिट में आते हैं तो जहां मार्च 18 में थी सात सौ सैंतालीस करोड़ की, वहीं हो गई मार्च 19 में ग्यारह सौ छिहत्तर करोड़ की, यहाँ भी 57.32% की अपसाइड है। ओपीएम में भी यहाँ पे जो है जहाँ 68 की थी, वहीं पे मार्च 19 में हो गई 70.39 की, यानी कि चेंजेस हुए हैं 2.21% की मार्जिन में अपसाइड है। और वहीं पे हम दिसंबर 18 से दिसंबर मार्च 19 के जो क्वार्टर है उस पर भी कंपेयर कर लेते हैं। तो जहाँ नेट सेल्स यहाँ चार हज़ार नौ सौ चौहत्तर करोड़ की थी, पाँच हज़ार तीन सौ सात की हो गई, तो यहाँ पे 6.69% की यहाँ भी अपसाइड है। और वहीं पे नेट प्रॉफिट में भी ग्यारह दशमलव ग्यारह परसेंट के आसपास अपसाइड है और ओपीएम में भी यहाँ पे 1.74% की अपसाइड। तो शानदार नतीजे हैं इस कंपनी के लगातार। आप देखिए नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विसेज की जितनी भी कंपनियां हैं एनबीएफसी की, उनमें ज़बरदस्त एक साल से बहुत ही गिरावट है। चाहे आप डीएचएफएल का हाल तो आपको पता ही है, दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड का। ऐसे कई और भी कंपनियां हैं जो काफ़ी लगातार गिरावट है उन पे, काफ़ी रिजल्ट्स भी उनके अच्छे नहीं हैं। लेकिन Bajaj Finance limited अनवरत ग्रोथ कर रही है, लगातार ग्रोथ कर रही है और जिनके रिजल्ट्स अच्छे आएंगे, जिनकी कमाई अच्छी होगी, तो ऑब्वियसली उनका स्टॉक प्राइस भागेगा ही भागेगा, वो अपने इन्वेस्टर्स को अच्छा रिटर्न कमा के देंगी ही देंगी। तो अब रिटर्न की बारी है। तो रिटर्न आपको देखने के पहले एक चीज़ मैं समझाना चाहूँगा, बेसिक चीज़ कि देखिए हम लोग कभी-कभी सोचते हैं कि नहीं इसका स्टॉक प्राइस बहुत महंगा है। जिस प्रकार से कंपनी होती है तो कंपनी की जो वैल्यूएशन है उसके हिसाब से देखना पड़ता है कि कंपनी के वैल्यूएशन के हिसाब से स्टॉक प्राइस महंगा या सस्ता है। मान लीजिए कोई स्टॉक है आपका, एक एग्जांपल देता हूँ मैं, किसी कंपनी के अगेंस्ट नहीं बोल रहा, एक एग्जांपल दे रहा हूँ। मान लीजिए आलोक इंडस्ट्री, अभी ठीक है जेएम फाइनेंशियल और रिलायंस इंडस्ट्री ने उसको टेक ओवर किया है, लेकिन उसके पहले क्या हालत थी कि उस पर इतना कर्जा था और उसका प्राइस तीन चार रुपए के आसपास चल रहा था। तो कंपनी की वैल्यूएशन के हिसाब से जो प्राइस है वो बहुत महंगा है, क्योंकि वो रिटर्न दे ही नहीं पा रहा, उसकी कोई कमाई नहीं हो पा रही, इतना कर्जा है कि उसी में सारा चला जा रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि भले ही स्टॉक प्राइस महंगा, लेकिन आपको लगातार रिटर्न तो दे रहा। देखिए दस सालों में इसने छत्तीस हज़ार एक सौ बाईस करोड़ का रिटर्न दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि दस साल में एक लाख अगर आपने लगाया होगा दस साल पहले, तो छत्तीस हज़ार मतलब कितने करोड़ बन गए, वो आपको कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट, कैलकुलेटर उठा के। पाँच सालों में जिसने भी एक लाख रुपए लगाए तो उसके अठारह लाख तिरसठ हज़ार हो गए।
चार सालों में भी छः सौ छत्तीस परसेंट के रिटर्न है, तीन सालों में भी तीन सौ चौबीस परसेंट के रिटर्न है, दो सालों में करीब डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न है, एक साल में भी जिसने पैसे लगाए थे उसका भी साठ परसेंट के आसपास रिटर्न मिल रहा है। यानी जनवरी में जिन्होंने पैसे लगाए थे उनको भी चौबीस परसेंट का रिटर्न है, जबकि एफ डी में मिलता है सात आठ परसेंट का रिटर्न। सिक्स मंथ में भी thirty seven point two five percent का रिटर्न है। जिन्होंने तीन महीने पैसे लगाए अट्ठाईस परसेंट के आसपास का रिटर्न। वन मंथ में भी एफ डी वाला रिटर्न मिल गया है यहाँ पे, और वन वीक में भी twelve point six two percent का शानदार, और वन डे मतलब आज तो पौने छः परसेंट के आसपास अपसाइड है, क्योंकि इसके नतीजे अच्छे आए हैं और स्टॉक प्राइस भाग रहा है। तो अभी आप मान लीजिए एक रुपये का स्टॉक एक लाख के लेते हैं और वो पाँच साल तक आपको कोई रिटर्न नहीं दे रहा है, और यहाँ पे अगर आप एक लाख के लगाते तो आपका एक साल में डेढ़ लाख हो गया। ये देखिए, तो इस प्रकार से आप कैलकुलेट करके अच्छी कंपनियों में, दिग्गज कंपनियों में और लार्ज कैप कंपनियों में जिनके प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, जिनके रिजल्ट्स अच्छे आते हैं, उसमें पैसे डालें। ये मेरा सुझाव है, बाकी आपकी मर्ज़ी, पैसा आपका है, आप अपने फाइनेंशियल से ज़रूर मशवरा किए किया कीजिए, और मेरा काम है सिर्फ इन्फॉर्मेशन देना। तो हम लोगों ने रिटर्न्स भी देख लिए, अब चलते हैं प्रमोटर्स के पास। देखिए प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग भी इंक्रीज़ की हुई है। दिसंबर टर्म जहाँ पचपन दशमलव एक पाँच परसेंट की थी, वहीं पे पचपन दशमलव सात वन सात परसेंट की हो गई, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट की इंक्रीज़ की हुई है प्रमोटर्स। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। म्यूचुअल फंड ज़बरदस्त होल्डिंग है, एफ I S भी इसमें छः सौ इक्यासी एफ I S घुसे पड़े हैं, है ना। और बाकी highest public share holder government of Singapore, वाह। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं नाइन पॉइंट वन परसेंट के आसपास। Bajaj Finance limited और चार रुपये पर शेयर के हिसाब से पिछले दफ़ा दिया था और इन छः रुपये के हिसाब से इस वर्ष उन्होंने अनाउंसमेंट किया हुआ है, अपनी इंडस्ट्री में फर्स्ट नंबर पे है। तो दोस्तों मेरा आ, ये उद्देश्य था कि मैं आपको बता दूं आज Bajaj Finance के बारे में कि अच्छी कंपनी के स्टॉक है, चाहे तो आप अपने भले ही एक प्रोडक्ट एक शेयर खरीद लीजिए महीने में, लेकिन अपने पोर्टफोलियो में अच्छे स्टॉक्स हमेशा रखें। Thanks for watching this video.